ये आकाशवाणी का Bhopal केंद्र है। कुछ ही पलों में आप सुनेंगे प्रादेशिक समाचार। आकाशवाणी Bhopal से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। लॉकडाउन का तीसरा चरण आज से लागू, प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में खुलेंगी दुकानें। प्रदेश में कोविड नाइन्टीन के 800 मरीज स्वस्थ होकर घर लौटे, कोरोना का संक्रमण भी कम हुआ। इकतीस रेलगाड़ियों से दूसरे राज्यों में फंसे मजदूरों को वापस लाने की योजना, किराया भी देगी राज्य सरकार। छतरपुर जिले के राजनगर में प्रशासन की अनूठी पहल, संजीवनी वाहन से होगी बिना संपर्क कोरोना संदिग्धों की जांच। और प्रदेश के मौसम में फिर बदलाव, सतना, अशोकनगर, विदिशा सहित कई जिलों में तेज हवाओं के साथ हुई बारिश। अब समाचार विस्तार से। कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए लागू किए गए लॉकडाउन का तीसरा चरण आज से शुरू हो गया है। केंद्र सरकार ने शुक्रवार को चार मई के बाद लॉकडाउन दो सप्ताह के लिए बढ़ाने और कम जोखिम वाले जिलों में पर्याप्त रियायतें देने की घोषणा की थी। स्वास्थ्य मंत्रालय ने देश के सात सौ जिलों को रेड, ऑरेंज और ग्रीन क्षेत्रों में विभाजित किया है और क्षेत्र के अनुसार केंद्र के दिशा निर्देशों का पालन किया जाएगा। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि ग्रीन क्षेत्रों में एकत्र होने को छोड़कर व्यावहारिक रूप से रोजमर्रा की सभी गतिविधियों की अनुमति होगी। उन्होंने कहा कि सरकार ये संदेश देना चाहती है कि भारत चरणबद्ध तरीके से लॉकडाउन से बाहर आ रहा है, जहां अधिक से अधिक गतिविधियां संचालित करने की अनुमति होगी। प्रदेश के बावन जिलों को भी रेड, ऑरेंज और ग्रीन जोन में बांटा गया है। सभी जोन में प्रतिबंधित गतिविधियों में सभी प्रकार की हवाई यात्रा, रेल सेवाएं, अंतर्राज्यीय बस सेवाएं, एक राज्य से दूसरे राज्य में आवागमन, सभी स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान, प्रशिक्षण संस्थान, cinema hall, shopping mall, gym, swimming pool, sports complex, मनोरंजन पार्क, थिएटर, बार, ऑडिटोरियम, सामुदायिक भवन बंद रहेंगे। मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan ने कल शाम दूरदर्शन madhyapradesh पर अपने संदेश में कहा कि इसी प्रकार सामाजिक, राजनैतिक, खेलकूद, साहित्यिक, सांस्कृतिक, धार्मिक कार्यक्रम और अन्य गतिविधियां भी प्रतिबंधित होंगी। सभी धार्मिक स्थान, पूजन स्थल बंद रहेंगे। सभी जोन में साठ वर्ष की आयु से अधिक के नागरिक, दिव्यांग, गर्भवती महिलाएं और दस साल से कम उम्र के बच्चे घर पर ही रहेंगे और केवल अतिआवश्यक कार्य या स्वास्थ्य संबंधी कारणों से ही घर से बाहर जा सकेंगे। इसी प्रकार शाम सात बजे से सुबह सात बजे तक आवश्यक सेवाओं को छोड़कर लोगों का आवागमन प्रतिबंधित रहेगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि ग्रीन जोन में सभी प्रकार की गतिविधियां संचालित करने की अनुमति होगी।
विशेष आर्थिक क्षेत्र सेज एसईजेड की गतिविधियां चालू होंगी। निर्यात इकाइयां वो चालू रहेंगी। औद्योगिक क्षेत्र एक्सेस कंट्रोल के साथ चालू रहेंगे। अत्यावश्यक वस्तुओं और सेवाओं के निर्माता, ऐसे उद्योग जिनमें उत्पादन की निरंतरता आवश्यक है, सूचना प्रौद्योगिकी, हार्डवेयर निर्माण इकाइयां, जूट उद्योग, पैकेजिंग इकाइयां, नगरीय क्षेत्रों में निर्माण कार्य जिसमें केवल स्थानीय श्रमिकों या अमले का उपयोग हो, नवकरणीय ऊर्जा से संबंधित परियोजनाएं, ग्रामीण क्षेत्रों में सभी निर्माण की गतिविधियां, आवश्यक वस्तुओं का विक्रय करने वाली दुकानें, ग्रामीण क्षेत्रों में सभी तरह की दुकानें खुल सकेंगी।
उधर सिवनी से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले में आज से कुछ शर्तों के साथ छूट के आदेश जारी किए गए हैं।
जारी आदेशानुसार सभी विकासखंड मुख्यालयों में किराना, स्टेशनरी, मेडिकल, दूध डेयरी एवं जनरल स्टोर खुले रहेंगे। इसके अलावा शेष ग्रामीण क्षेत्रों में मॉल, सिनेमाघर, gym, hotel, swimming pool, beauty parlour, saloon, bar, गुटखा तंबाकू की दुकानें छोड़कर सभी दुकानें खुली रहेंगी, लेकिन हाट बाजार पर प्रतिबंध रहेगा। जिले के समस्त नागरिकों को सार्वजनिक स्थलों पर अपने मुंह पर मास्क पहनना अनिवार्य होगा। सार्वजनिक स्थलों पर थूकना प्रतिबंधित रहेगा। संपूर्ण जिले में शाम सात बजे से सुबह सात बजे तक पूर्ण लॉकडाउन रहेगा। किसी भी आदेश और नियमों का उल्लंघन करते पाए जाने पर आपदा प्रबंधन अधिनियम के अंतर्गत कार्रवाई की जाएगी। सिवनी से मैं फिरोज पंडित।
आगरमालवा जिले में भी आज किराने की दुकानें खुलेंगी। उधर धार के रेड जोन में होने के बावजूद लॉकडाउन का तीसरा चरण थोड़ी राहत को लेकर आया है। गुना में भी कुछ चीजों में राहत दी गई है। पुलिस अधीक्षक तरुण नायक ने बताया है कि हालांकि धारा 144 यहां पर लागू रहेगी।
अभी भी बाहर निकलने के लिए वही मापदंड रहेंगे कि जब तक आपको अत्यंत आवश्यक कार्य न हो तब तक आप बाहर ना निकलें। शाम को सात बजे से सुबह सात बजे तक टोटल कर्फ्यू रहेगा और कोई भी व्यक्ति घर के बाहर नहीं निकलेगा, एक्सेप्ट यदि उसको कोई मेडिकल इमरजेंसी है, मेडिकल स्टोर को छोड़ के बाकी सारे स्थान बंद रहेंगे।
होशंगाबाद जिला भी रेड जोन में है, लिहाजा यहां भी ज्यादा राहत नहीं मिलेगी। बालाघाट में एसडीएम ने कल व्यापारियों के प्रतिबंध प्रतिनिधियों की बैठक ली। ग्रीन जोन में शामिल सिंगरौली में भी आज से लॉकडाउन में आंशिक छूट मिलेगी। प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या दो हजार आठ सौ सैंतीस हो गई है, जबकि पैंतीस जिलों तक संक्रमण पहुंच चुका है। कल शाम छह बजे तक जारी आधिकारिक आंकड़ों के मुताबिक राज्य में चौबीस घंटों के दौरान उनचास नए मरीज मिले हैं, जबकि कोविड नाइन्टीन से पांच लोगों की मौत हो गई है। सबसे ज्यादा संक्रमित Indore जिले में तेईस नए मामले सामने आए हैं। वहीं Bhopal में छह और उज्जैन में नौ कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। Indore में मरीजों की कुल संख्या एक हजार पांच सौ अड़सठ और Bhopal में पांच सौ बत्तीस है। पूरे प्रदेश में सात सौ अट्ठानवे लोग स्वस्थ होकर घर जा चुके हैं। उधर Gwalior में स्थिति नियंत्रण में बनी हुई है। यहां कल प्राप्त सभी बासठ नमूनों की रिपोर्ट नेगेटिव मिली है। Jabalpur में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर अट्ठानवे हो गई है। कल देर रात दो नए मामले सामने आए हैं। मुरैना में भी एक नए मरीज के साथ संक्रमितों की संख्या अट्ठारह हो गई है। निवाड़ी जिले के दो संदिग्ध मरीजों की कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आई है।
ये समाचार आप आकाशवाणी Bhopal से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR News Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR News ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं। ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। छतरपुर जिले के राजनगर में प्रशासन द्वारा अनूठी पहल की गई है, जिसके अंतर्गत संजीवनी वाहन के द्वारा स्वास्थ्यकर्मी अब किसी भी कोरोना संदिग्ध के बिना उनके संपर्क में आए स्क्रीनिंग जांच करा पाएंगे। एसडीएम स्वप्निल वानखेड़े ने बताया है कि संजीवनी ऐप द्वारा सभी संदिग्धों की जानकारी एकत्रित करी जाएगी और प्रशासन को भेजी जाएगी।
जो भी हमारे हेल्थ वर्कर रहेंगे, डॉक्टर रहेंगे, वो किसी भी संक्रमित एरिया में जाएंगे तो उनको गाड़ी के नीचे नहीं उतरना होगा। गाड़ी के अंदर से ही वो संक्रमित की या संभावित संक्रमित की वो जांच कर पाएंगे, स्क्रीनिंग कर पाएंगे। इसमें जो यहाँ कैमरा लगा हुआ है, इससे उनका फ़ोटो लिया जाएगा और ये जो थर्मामीटर सेंसर है, इंफ्रारेड सेंसर है, इससे उनका टेम्परेचर लिया जाएगा और ये पूरी जानकारी अंदर दिखेगी, जिसमें ऐप में उसको अपलोड किया जाएगा, उसके बाद उसको प्रशासन में को भेजी जाएगी। जैसे हमें पता चलता है कि यहाँ संक्रमण का कोई संभावना है तो उस एरिया में गाड़ी जाएगी।
उधर शिवपुरी जिले के नरवर में स्थित जवाहर नवोदय विद्यालय के तेईस छात्र छात्राओं को कल तेलंगाना से विशेष बसों के जरिए शिवपुरी लाया गया। ये सभी छात्र माइग्रेशन नीति के तहत वहां पढ़ने के लिए गए थे। उमरिया जिले में कोरोना महामारी के संक्रमण से जिले को बचाने के लिए पुलिस ने क्रूरतम नियंत्रण अभियान शुरू किया है। पुलिस अधीक्षक सचिन शर्मा ने बताया है कि इसके अंतर्गत जिले में अधिक सतर्कता बरती जा रही है।
उमरिया पुलिस के द्वारा क्रूरतम नियंत्रण जिले के अंदर लागू किया गया है। का अंग्रेजी अनुवाद रूथलेस कंटेनमेंट। उमरिया जिला जो हमारे दो चरण खासकर लॉकडाउन के हैं, उसके बाद भी ग्रीन जोन में बना हुआ है और हमारी मंशा है कि आगे भी ये ग्रीन में ही रहे।
प्रदेश में पहले चरण में इकतीस रेलगाड़ियां महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा और दिल्ली तथा गोवा में फंसे श्रमिकों को लेकर आएगी। मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan ने बताया है कि अब तक उनसठ हजार से ज्यादा श्रमिकों को वापस लाया जा चुका है। पेश है एक रिपोर्ट।
Madhya Pradesh सरकार ने ट्रेनों के माध्यम से राज्य के बाहर फंसे मजदूरों को लाने के लिए पहले चरण की कार्य योजना को अंतिम रूप दे दिया है। पहले चरण में महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा, गोवा और दिल्ली से इकतीस ट्रेनें इन राज्यों में फंसे मजदूरों को लेकर Bhopal, Jabalpur, रतलाम, रीवा और कटनी स्टेशनों पर आएंगी। सभी श्रमिकों के स्वास्थ्य का परीक्षण करने के बाद ही उन्हें ट्रेन में बैठने की अनुमति दी जाएगी। पहले चरण में सबसे ज्यादा बाईस ट्रेनें महाराष्ट्र से आएंगी। Madhya Pradesh सरकार द्वारा रेल मंत्रालय और इन सभी राज्यों को पहले ही इकतीस ट्रेन चलाने के लिए अनुरोध पत्र दिया जा चुका है। अतिरिक्त मुख्य सचिव आईसीपी केशरी ने जानकारी दी है कि अगले हफ्ते से ये सभी ट्रेनें चलने लगेंगी। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, Bhopal.
Indore जिले में जल संरक्षण और जल संवर्धन के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में जनभागीदारी से तालाबों के गहरीकरण और जीर्णोद्धार के कार्य करवाए जाएँगे। कलेक्टर मनीष सिंह ने इसके लिए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। पेश है एक रिपोर्ट।
तालाबों के गहरीकरण के लिए मिट्टी निकालने की अनुमति जारी करने के दिनांक से दो माह तक की समय अवधि के लिए ही मान्य रहेगी। मिट्टी की खुदाई अधिकतम तीन फीट गहराई तक ही की जाएगी। तालाब गहरीकरण के दौरान गाँव के किसान भी पंचायत में पचास रुपये प्रति ट्राली के मान से रसीद कटवाकर मिट्टी अपने खेत के लिए ले जा सकेंगे। लेकिन किसानों को कुल निकाली गई मिट्टी का एक बटा दसवां भाग तालाब की पाल पर डालना अनिवार्य होगा। इस शर्त का उल्लंघन करने पर संबंधित किसान पर उत्खनन नियमों के तहत जुर्माना और रॉयल्टी की पाँच गुना राशि वसूल की जाएगी। Indore से मैं मनिंद्र कुमार दुबे।
खास बात यह है कि सभी मजदूरों का रेल किराया राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, Bhopal.
अब बात मौसम की। प्रदेश के मौसम में बदलाव का दौर जारी है। एक तरफ जहाँ राजधानी Bhopal के साथ ही खंडवा, खरगोन और धार में तेज गर्मी पड़ने लगी है, वहीं सतना चित्रकूट में कल रात आंधी और गरज चमक के साथ तेज बारिश और ओलावृष्टि हुई। अशोकनगर जिले में भी गरज चमक के साथ बौछारें पड़ी। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश Congress अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath ने किसानों का कर्जा माफ करने की मांग की है। उन्होंने राज्य सरकार से गेहूँ पर एक सौ साठ रुपये बोनस और व्यापारियों के एक करोड़ रुपए तक के कर्ज का ब्याज देने की मांग की। पन्ना जिले के गौरा बराज निवासी एक युवक के खिलाफ कोरोना मरीजों के संबंध में भ्रामक जानकारी प्रसारित करने के आरोप में प्रकरण दर्ज किया गया है। खंडवा जिले में थोक सब्जी मंडी से केवल फुटकर विक्रेता ही सब्जी खरीद सकेंगे। और मंडला जिले में मुख्यमंत्री प्रवासी मजदूर सहायता योजना के तहत 105 मजदूरों को आर्थिक सहायता स्वीकृत की गई है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। लॉकडाउन का तीसरा चरण आज से लागू, प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में खुलेंगी दुकानें। प्रदेश में कोविड 19 के 800 मरीज स्वस्थ होकर घर लौटे, कोरोना का संक्रमण भी कम हुआ। इकतीस रेलगाड़ियों से दूसरे राज्यों में फंसे मजदूरों को वापस लाने की योजना किराया भी देगी राज्य सरकार। छतरपुर जिले के राजनगर में प्रशासन की अनूठी पहल, संजीवनी वाहन से होगी बिना संपर्क कोरोना संदिग्धों की जाँच। और प्रदेश के मौसम में फिर बदलाव, सतना, अशोकनगर, विदिशा सहित कई जिलों में तेज हवाओं के साथ हुई बारिश। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।